मातृभूमि हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं यूक्रेन और रशिया के बीच में जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है और चल क्या रहा है, युद्ध चल रहा है। युद्ध के दौरान जो बाइडन ने जिस प्रकार से क्वाड की बैठक में कल भारत सरकार के ऊपर दबाव बनाने का प्रयास किया था, बाइडन और नेटो सीधे युद्ध में तो आना नहीं चाहते, लेकिन वो डिप्लोमेसी कर रहे हैं, जैसा यूएस का स्वभाव शुरू से रहा है और जैसा ख़ासतौर से यूरोपियन कंट्रीज़ का रहा है। उनका रोल इतना है कि वो कैसे किन देशों में घुसकर, किन देशों के साथ संबंध बनाकर उन देशों से क्या अपने हित साध लें। उनका एक सिंपल फार्मूला है, अमेरिका जो लाभ ले सकता है और कोई धर्म ईमान वार्ता का उनका कोई अपना धर्म ईमान नहीं है, वो जो कर सकता है वो करेगा। रशिया के साथ उन्होंने स्टार्ट वन और स्टार्ट टू ट्रीटी चलाई। स्टार्ट वन और स्टार्ट टू ट्रीटियां ऐसी थीं जिसमें ये तय किया गया था कि रशिया और यूएस, चूंकि उस समय दो ही ग्रुप थे, यूएसएसआर और यूएसए नाटो के साथ, ये तय किया था दोनों ने मिलकर कि कोई परीक्षण नहीं करेगा। अब रशिया को परीक्षण करने से मना कर दिया, लेकिन रशिया के टूटने के बाद, और ये सारा रशिया के टूटने के बाद हुआ, यानी कि यूएसएसआर के टूटने के बाद हुआ था, स्टार्ट वन और स्टार्ट टू ट्रीटियों की वजह से रशिया ने बहुत परीक्षण नहीं किए। यूएस कंप्यूटर पर अपने परीक्षण करता रहा या छुप कर परीक्षण करता रहा, और इनमें ही एनपीटी, सीटीबीटी और ये तमाम तरह की ट्रीटियां वर्ल्ड में साइन हुई। रशिया, यूएसएसआर यानी कि रशिया और यूएस के बीच में स्पेशल ट्रीटी साइन हुई। तो हथियार रशिया भी बनाता रहा और बनाकर उसने जखीरा इकट्ठा कर लिया, और वो इक्कीस उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद किसी भी युद्ध में नहीं गया। ये पहला अवसर है जब यूक्रेन के साथ वो युद्ध कर रहा है, और जितने उसके हथियार बनाए हुए ख़राब डैमेज थे, हथियारों के मामले में अगर आपको जानकारी हो, मैं कुछ डिफेंस एक्सपर्ट से बात कर रहा था तो उन्होंने कहा था कि भाई जो हथियार हमारे पास होते हैं उनकी एक सीमा होती है, उनकी एक आयु होती है, उस आयु के बाद वो ऑटोमेटिकली कंडम हो जाते हैं, यानी कि वो ऑटोमेटिकली अबंडन होते हैं, फिर उनको नष्ट करना होता है, और ख़ासतौर से बारूद के जो आइटम होते हैं उनको नष्ट करना पड़ता है। और इसके अलावा जो इक्विपमेंट हैं उनका भी रेगुलर सर्विसिंग करनी पड़ती है, और एक समय के बाद वो अबंडन हो जाने, यानी कि वो हथियार चलाने योग्य नहीं बचते। ऐसा रशिया के पास बड़ा ज़खीरा इकट्ठा हो गया, उसने वो ज़खीरा यूक्रेन वॉर में इस्तेमाल कर लिया। यानी कि वो एक बात मान के चलें कि जो उनके पास ज़खीरा था उसका वो एक्सपेरिमेंट करते, वो एक्सप्लोड करते तो कहाँ करते, कहीं ना कहीं तो करते ही। वो start one start two treaty already signed थी और यूएस धोखा दे ही रहा था और वो पूरे विश्व को अपने हथियार बेच ही रहा था। यूएस, हालांकि रशिया भी बेच रहा था, लेकिन ये जो बड़े परीक्षण हैं, परमाणु परीक्षण हैं, उन पर रोक लगी हुई थी।
रशिया ने उनको जो जितना हथियार रखा हुआ था उनका परीक्षण तो नहीं किया, स्टार्ट वन स्टार्ट टू में वो आज भी अपने आप को सजे हुए हैं, लेकिन यूक्रेन वॉर के समय पर उन्होंने वो सारे हथियार जो उनके कंडम पड़े हुए थे, जिनको उनको नष्ट करना था, वो नष्ट करने के बजाय यूक्रेन के ऊपर इस्तेमाल कर लिए। अभी भी एक्सपर्ट्स का कहना यह है कि आधुनिक हथियारों का इस्तेमाल रशिया ने यूक्रेन के खिलाफ नहीं किया। अब जैसा जो बाइडन लगातार, मैंने आपसे कहा जो बाइडन और नाटो ये लगातार गेम तो खेल रहे हैं दूर से, भारत को स्टेटमेंट देना चाहिए और लगातार भारत के पीछे बढ़े हुए हैं। उसका मुख्य कारण है कि आज भारत विश्व में एक यूनिक पोजीशन में है, यूएनओ में भी एक यूनिक पोजीशन में है वो। और प्रधानमंत्री मोदी जी के आने के बाद खासतौर से आपको याद होगा कि जिस समय अटल बिहारी वाजपेयी जी भारत के प्रधानमंत्री बने थे तो पूरे वर्ल्ड में उन्होंने एक अच्छा संबंध स्थापित किया था। 2004 से लेकर 2014 तक की सरकार को हम ये कहें ये पेटीकोट सरकार थी। पेटीकोट सरकार से मतलब आपको याद होगा कि जहांगीर के टाइम पर नूर जहां शासन चलाती थी और उस शासन को देखने में तो जहांगीर शासक बना हुआ था, शहंशाह बना हुआ था, लेकिन चलाती नूर जहां थी, इसलिए उसके शासनकाल को पेटीकोट शासन कहा गया था। 2004 से लेकर और 2014 के शासन को भी पेटीकोट शासन कहना चाहिए। पेटीकोट शासन में महिलाओं के लिए कोई टिप्पणी नहीं कर रहा हूं, लेकिन पेटीकोट शासन में इसलिए कहता हूं कि अगर जिसको शासन चलाना था दस जनपद से, वो प्रधानमंत्री स्वयं बन जाती और शासन चलाती, लेकिन उनका ये था कि प्रधानमंत्री तो सरदार जी बने रहेंगे लेकिन वो शासन चलाती और उनके अपने हित हैं, क्योंकि वो इटालियन लेडी हैं, भारत का उनका जन्म नहीं है, भारत से उनका बहुत लगाव नहीं होगा, भारत उनके लिए ससुराल ही होगा। और महिलाओं की एक खास बात हिंदुस्तान में रहती है कि बड़े लंबे समय तक वो अगर शब्दों का इस्तेमाल करती हैं तो आपके सबके घर में मेरा घर, कोई भी आप, आपकी माँ दादी भी कहती है मेरा घर, यानी कि अपने मायके को ही मेरा घर कहती रहती है। जब ससुराल में बात करेगी तो कहेगी मेरा घर यानी कि मायका, और बाकी किसी से बात करेगी तो मेरा घर मतलब ससुराल। ऐसा एक संबोधन अपने आप नेचुरल निकलता है, यानी कि एक लगाव नेचुरल रहता है। सोनिया गांधी का भी अगर ये लगाव यूरोप में है तो इसमें कोई दोहराए नहीं है और इसमें कोई अतिशयोक्ति भी नहीं है, एक स्वाभाविक स्वाभाविक लगाव है, इसलिए उनको भारत की चिंता होगी मर मिटने वाली, ये आवश्यक नहीं है। यही कारण था कि 2004 से 2014 की जो सरकार संसार में हिंदुस्तान में बैठी, उसने विश्व में अपनी छवि किस प्रकार बनाई और वो क्या नहीं भारत के विरुद्ध गया उस पीरियड में, ये जग जाहिर है। लेकिन 2014 के बाद मोदी जी फिर से बैठे और मोदी जी के बैठने के बाद उन्होंने विश्व यात्राएं शुरू की। आपने सुषमा स्वराज जी का पार्लियामेंट का वो स्टेटमेंट एक सुना होगा जिसमें उन्होंने कहा कि यात्राओं का मतलब क्या होता है। आज उन यात्राओं के उस मतलब का जो इस्तेमाल है, उस समय जो हौती के खिलाफ, यानी कि यमन और सऊदी अरेबिया, 2015 से कन्फ्लिक्ट चल रहा है यमन और सऊदी अरेबिया के बीच में, हौती के खिलाफ जो सऊदी अरेबिया बम्बार्डमेंट कर रहा था, उस समय भारतीय लोग जो यमन में फंसे हुए थे उनको निकालने की जो टैक्टिक प्रधानमंत्री मोदी जी और सुषमा स्वराज जी उस समय विदेश मंत्री हुआ करती थी, उन्होंने जो अप्लाई किया था और भारतीय लोगों को निकाल कर लाई थी, वो चीज़, हालांकि कहा यह जा सकता है कि सऊदी अरेबिया एक छोटा कंट्री है, यमन भी एक छोटा कंट्री है और सऊदी अरेबिया के प्रिंस की दोस्ती यमन के प्रिंस के साथ है और वहाँ हौती एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था, तो हौती को ख़त्म करना आ, वो भी चाहते थे और ये भी चाहते थे, इसलिए चल रहा था। लेकिन छोटे छोटे कंट्री थे और भारत एक विशाल कंट्री है, भारत तेल का भी सबसे बड़ा इंपोर्टर है और भारत यूनिक पोजीशन पर भी है, भारत अनबायस्ड सिचुएशन पे है, यानी कि सबका साथ सबका विकास, लेकिन तुष्टिकरण किसी का नहीं। और इससे पहले की जो सरकार थी वो तुष्टिकरण पाकिस्तान के पक्ष में, तुष्टिकरण सऊदी खाड़ी के देशों के पक्ष में, तुष्टिकरण अमेरिका के पक्ष में, ये सब कुछ वहां चलता था। ये सरकार ने कहा कि हमारे इंडिया फर्स्ट, इंडिया के हित पहले और बाद में कुछ और, लेकिन हम संबंध सबसे बनाएंगे। इसलिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2014 के बाद लगातार पूरे विश्व की यात्राएं की और इस बात को क्रिटिसाइज भी भारत में किया गया। ये कहा गया भैया प्रधानमंत्री भारत के हैं, घूमते तो संसार भर में रहते हैं। लेकिन आज यूक्रेन रशिया बार के समय पर, युद्ध के समय पर भी प्रधानमंत्री मोदी की प्रासंगिकता पूरे विश्व को समझ में आई। यही कारण था कि यूक्रेन लगातार भारत के प्रधानमंत्री के लिए ये स्टेटमेंट दे रहा था कि भारत के प्रधानमंत्री की दोस्ती बहुत अच्छी पुतिन के साथ है। इससे पहले उनकी बहुत अच्छी दोस्ती ट्रंप के साथ भी थी। बाइडन चूंकि अपने आप में एरोगेंट टाइप के लगते हैं थोड़े, हकीकत क्या है पता नहीं, इसलिए बाइडन बहुत घुलते मिलते नहीं हैं। एज भी ज़्यादा हो गई है, ये भी कह लीजिए कि वो इसलिए नहीं घुलते मिलते हैं, एज हो गई इसलिए वो उस तरह से डिप्लोमेसी समझते हैं, नहीं समझते हैं, समझ पाते नहीं समझ पाते। लेकिन ट्रंप के साथ अच्छी थी, वो एग्रेसिव लीडर थे। पुतिन एग्रेसिव लीडर हैं, भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी भी एग्रेसिव लीडर हैं, लेकिन सौम्यता के साथ। तो प्रधानमंत्री मोदी जी का जो प्रभाव यूएनओ में इस समय दिखाई दिया, या यूक्रेन डिमांड जिस प्रकार से कर रहा है, या बाइडन लगातार कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी को ये करना चाहिए, और क्वाड में ये बात सिद्ध भी हुई, उन्होंने कहा कि आपको क्लियर करना चाहिए इधर या उधर। प्रधानमंत्री मोदी जी ने साफ कहा कि भाई हम गुटनिरपेक्ष देश हैं, हम ना इस गुट में हैं ना उस गुट में, हम तो प्राथमिकता ये देते हैं कि बात से टेबल पर बात होनी चाहिए, युद्ध खत्म होना चाहिए, सीजफायर हो जाना चाहिए, दोनों की बात के द्वारा आ, कोई सोल्यूशन निकलना चाहिए, और जो लोग वहां पर भारतीय फंसे हुए हैं उनको निकालने की प्राथमिकता पहली है।
और लगातार चार मंत्री और विदेश मंत्रालय पूरा और जो मशीनरी पूरे वर्ल्ड की इस्तेमाल कर सकते थे, मोदी जी ने वो मशीनरी पूरी वहां पर लगाई। लेकिन फिर भी युद्ध चल रहा है। बीस हज़ार, बाईस हज़ार में से सत्रह अठारह हज़ार निकाल चुके हैं, ऐसी घोषणा भी सरकार ने पार्लियामेंट में इस बात की सूचना दी। अब चार पाँच हज़ार लोग बचे होंगे, मैं कहूँ ज़्यादा या कम बचे होंगे उससे वो वो बात की बात है। लेकिन हकीकत यह है कि जो लोग भी वहाँ फंसे थे या जो लोग भी वहाँ के थे उनको निकालना भारत सरकार की प्राथमिकता है। अब इस युद्ध में जो भारत ने एक्सपेक्टेशन की, भारत ने जो बात सोची वो सोचिए। लोग सुप्रीम कोर्ट चले गए, भारत सरकार से जो विरोधी हैं उन्होंने सब प्रोपेगेंडा फैलाया, भारत के लोग वहां फंसे हुए हैं, भारत के बच्चे वहां वो हैं, भारत के प्रधानमंत्री तो चुनाव लड़ रहे हैं, बनारस में रैलियां कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, ऐसी बातें लोगों ने खूब की। लेकिन इसी बीच में प्रधानमंत्री मोदी जी ने छह से सात बैठकें अपनी कैबिनेट और विशेष दल के साथ की और बच्चों को कैसे निकाला जाए इसकी पूरी व्यवस्था की। यूक्रेन से बात की उन्होंने, जो बाइडेन से भी क्वाड में बात की उन्होंने, फ्रांस से बात की। इसके अलावा वो जो पोलैंड, हंगरी या जो अगल बगल के कंट्री लगे हुए थे उन सबसे बात की, वहां सब जगह अपने मंत्री भेजे, लोग भेजे, कहा भाई बॉर्डर खोल दीजिए, सब बातें तय हो गई। फिर भी युद्ध का क्षेत्र है भाई, निकलना मुश्किल होता है। हालांकि भारत सरकार ने लगातार ये घोषणा करके रखी थी कि भाई फरवरी से बल्कि जनवरी से ही एडवाइजरी जारी की जा रही थी भारत सरकार की तरफ से कि भाई भारतीय छात्र, भारतीय लोग कीव छोड़ दें और भारत में आ जाएं, हम एडवाइजरी जारी करते हैं। अब लोगों का कहना, मैं कल किसी के साथ बात कर रहा था तो उनका कहना था भाई एडवाइजरी जारी की, आपने बुलाया क्यों नहीं लिया, आपने ज़बरदस्ती ऑर्डर क्यों नहीं कर दिया। अरे भाई ऑर्डर कर देते तो भी समस्या थी, एडवाइजरी जारी करती, आप अपनी मन से गए थे। आप यूक्रेन में डॉक्टरी की डिग्री लेने गए थे और डॉक्टरी की डिग्री के मामले में स्वास्थ्य मंत्री ने एक स्टेटमेंट दिया है पार्लियामेंट में, ये कहा है यूक्रेन से पास होने वाले डॉक्टर्स जो डिग्री लेकर आते हैं उसमें 90 परसेंट डॉक्टर भारत में आकर इंडियन मेडिकल काउंसिल का जो टेस्ट होता है क्वालिफाइंग टेस्ट, वो टेस्ट फेल हो जाते हैं। यानी कि यूक्रेन की जो डिग्री है उसको भारत में, ये एक बात एक सिंपल समझ लीजिए, आप कहीं से भी संसार में कोई डिग्री लेकर आइए, भारत में भारत के पास अपना एक बोर्ड बना होता है। जैसे लॉ की डिग्री लेकर आएंगे तो बार काउंसिल ऑफ इंडिया है, वो एक एग्जाम करवाती है, वो क्वालिफाई कर लेंगे तो ही आपको प्रैक्टिस करने देंगे हम अपनी अदालत में, नहीं तो आप वकालत की डिग्री लेकर भी प्रैक्टिस नहीं कर सकते। इसी प्रकार आप मेडिकल की डिग्री लेकर आते हैं तो मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया है, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया ने एक एग्जाम का पैटर्न रखा हुआ है, वो वो आपको क्वालिफाई करना होता है।
अगर आप वो क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे तो फिर भारत में आप प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि मेडिकल काउंसिल में रजिस्टर होना ज़रूरी होता है। तो स्वास्थ्य मंत्री ने ये कहा कि यूक्रेन से जो लोग डिग्री लेकर आते हैं, जो भारत में क्वालिफाइंग टेस्ट होता है, एग्जाम होता है, उसमें 90% बच्चे फेल हो जाते हैं। यानी कि उन बच्चों में से 90% बच्चों को भारत में प्रैक्टिस करने की अनुमति फर्स्ट इंस्टेंट नहीं दी जाती। उसके बाद वो फिर से तैयारियां करते हैं, फिर वो क्वालिफाई करते हैं, तब हम उस डिग्री को रिकॉग्नाइज यहाँ पर करते हैं। तो आप सोच लीजिए कि यूक्रेन में जो डिग्री मिलती है उसका क्या आलम है और यूक्रेन में कौन बच्चे जाते होंगे। अब भारत में डिग्री नहीं मिलती, भारत में ये नहीं होता, वो ये भी सब तमाम तरह की चर्चाएं चल रही हैं कि सब मेडिकल की डिग्री भारत में बहुत महंगी। भारत में सरकारी मेडिकल कॉलेज की डिग्री की कोई कीमत नहीं है, भारत सरकार उसका खर्चा उठाती है। अब आपने इनएलिजिबल बच्चा जो उस योग्य नहीं है कि वो क्वालिफाई कर सके, वो क्वालिफाई नहीं कर पाता एंट्रेंस, नीट का एग्जाम है या जो भी एग्जाम है, क्वालिफाई नहीं कर पाते। अब आपको डिग्री चाहिए ही क्योंकि अरमान आपने बुला रखे हैं, तो फिर आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने जाते हैं, प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने जाते हैं तो फिर प्राइवेट तो प्राइवेट है। लेकिन UTTER PRADESH की बात मैं जहां तक करूं, UTTER PRADESH में 71 मेडिकल कॉलेज बना दिए हैं UTTER PRADESH सरकार ने। 80 जिले हैं, 72 रनिंग हैं, हर जिले में एक मेडिकल कॉलेज है, यानी कि हर जिले में मेडिकल की डिग्री बंटने जा रही है हर जिले में। लेकिन आप एग्जाम एंट्रेंस तो क्वालिफाई करेंगे ना एटलीस्ट, तभी तो आप यहाँ डिग्रियां ले पाएंगे, नहीं तो आप फिर यूक्रेन जाइए या भूटान जाइए, आप मर्जी हो वहां से डिग्री लेकर आओ, क्या फर्क पड़ता है। खैर, बच्चे डिग्री लेने गए, बच्चे हमारे हैं, गलतियां की, अच्छा किया, खराब किया, जो भी किया, बच्चे हमारे हैं। अब प्रधानमंत्री जी के ऊपर एडवाइजरियां जारी कर, जारी करने के बावजूद दबाव यह है कि साहब बच्चे नहीं निकाल रहे आप, और यूक्रेन भी कह रहा है कि प्रधानमंत्री जी कर सकते हैं। और चूंकि पहले ऐसा हो चुका है, यमन में जो बच्चे फंसे हुए थे, यमन में जो लोग फंसे हुए थे, उनको जनरल बीके सिंह को लगाया गया था। जनरल बीके सिंह उनको सबको निकाल कर लाए थे। अफगानिस्तान में जो लोग फंसे हुए थे उनको भारत सरकार निकाल कर लाई थी। या कहीं भी इस प्रकार का कंफ्लिक्ट होता है तो भारत सरकार निकाल लाती है और भारत सरकार पूरी ताकत लगाती है। तो इस बार क्या, अब इस बार लेकिन जो पार्टी थी, तो लोगों ने कहा पिछली बार तो भाई सऊदी अरबिया था, छोटा कंट्री था, ठीक है आपने कर लाए। इस बार जो सामने था वो रशिया था। रशिया से प्रधानमंत्री जी ने बात की, बात करने के बाद उन्होंने पूरा आश्वासन दिया, यहां तक कि कल के दिन, युद्ध विराम आज किया है, कल के दिन भारत सरकार ने छात्रों को एक गाइडलाइन जारी की थी और यह कहा था आप बॉर्डर पर मत जाइए, आप जहां पर हैं वहीं पर बने रहिए। रशिया ने, जिन जो रशिया के कब्जे में जो स्टेट आ चुके हैं, रशिया ने ये आश्वासन दिया है कि वो उन बच्चों को निकाल कर भेजेंगे। ऐसा भी तय हो गया था कि 38 बसें लगाई गई हैं या कितनी बसें लगाई गई हैं, वो बसें लगाकर बॉर्डर पर, रशिया के बॉर्डर पर लेकर आया जाएगा, रशियन साइड से फिर भारत में उनको भेजा जाएगा। ये बात प्रधानमंत्री मोदी जी की उनके साथ तय हो गई। फिर भी लोग कहते रहे भाई युद्ध काल में, युद्ध के दौरान कैसे निकाल लाओगे, क्या होगा, ये तो कुछ अच्छी बात नहीं है। लेकिन जो आज हुआ, और उसको पूरे विश्व को अप्रिशिएट करना चाहिए। और ये कोई ऐसा नहीं है कि हालांकि भारत सरकार चूंकि नहीं कहेगी कि पुतिन हमारे दबाव में आ गए या पुतिन, भारत सरकार जो कर सकती थी उसने किया। सीज फायर किया गया पाँच छः घंटे के लिए और संभव है कि फिर से किया जाए। सीज फायर पाँच पाँच छः घंटे के लिए किया गया ताकि ये बच्चे निकल सकें, जबकि इसकी सूचना कल ही जा चुकी थी कि आप वहीं अंदर बने रहिए, आपको अंदर से ही निकाल लिया जाएगा, आप अफरी तफरा चक्कर चक्कर में मत फंसिए, खासतौर से ईस्टर्न यूक्रेन में आप इन चक्करों में मत फंसिए, आपको हम निकाल लाएंगे, निकाल लाएंगे। भारत सरकार की इसका मतलब ये हो गया कि आज सीज फायर होने से पहले ही ये बात हो चुकी होगी। प्रधानमंत्री मोदी जी इस बात को एग्री करवा चुके होंगे रशियन प्रधान राष्ट्रपति से कि आप थोड़े समय के लिए सीज फायर करिए, हम उनको निकाल कर लाएंगे। और ये अभी पब्लिश नहीं हुआ, अभी ये भविष्य में होगा, लेकिन ये क्यों मैं इस आधार कि किस आधार पर कह रहा हूं, सुषमा जी का एक स्टेटमेंट, एक इंटरव्यू का मैं आपको इस जो लेक्चर है इस लेक्चर के पीछे ही टीम से कहूंगा कि उसको लगाइए कि क्या वार्ता उस समय हुई थी, रियाद से क्या बात हुई थी। सुषमा जी ने अपने एक बयान में ये कहा था कि हम कि प्रधानमंत्री जी ने सऊदीया प्रिंस से बात की और उनसे ये कहा कि आप बम्बार्डमेंट कर रहे हो, हमारे हमारे लोग वहां फंसे हुए यमन में, उनको निकालने की व्यवस्था कैसे होगी। तो उन्होंने कहा कि भाई युद्ध चल रहा है। प्रधानमंत्री जी ने कहा क्या आप युद्ध सात दिन के लिए बंद कर सकते हैं? अगर आप सात दिन के लिए युद्ध बंद कर दें तो हम बच्चे निकाल लेंगे, हम आप लोगों को निकाल लेंगे। सऊदी प्रिंस ने एक घंटे का समय लिया, उसके बाद उन्होंने कहा कि भाई हम सात दिन के लिए तो नहीं बंद कर सकते, लेकिन दो घंटा रोज सात दिन तक बंद कर सकते हैं। भारत के प्रधानमंत्री ने कहा दो घंटा रोज, उन्होंने external affairs minister Sushma ji से कहा, सुषमा जी ने कहा दो घंटे हमारे लिए बहुत हैं, हम दो घंटे में अपनी जो RESCUE कार्रवाइयां हैं वो पूरी कर लेंगे और छः सात दिन में बच्चे निकाल लेंगे, रोज हमें दो घंटा दे दें। सऊदी प्रिंस ने दो घंटे के लिए सीज फायर सात दिन के लिए अनाउंस किया और उन दो घंटों में जनरल वीके सिंह को वहां यमन भेजा गया और इधर से कोऑर्डिनेशन सुषमा जी ने किया और सभी लोगों को निकाल कर लाया गया। ये 2015 की बात है। सरकार नई नई उस समय बनी ही थी और नए नए संबंध बनाने शुरू किए थे भारत के प्रधानमंत्री ने, मोदी जी ने। सेम चीज इस बार भी हुई और जबकि अब की बार रशिया था। उस समय सुषमा जी ने यह कहा था केवल हम निकाल कर नहीं लाए थे, अपने नहीं निकाल कर लाए थे, हम उस समय 48 देशों के बच्चे निकाल कर लाए थे, 48 देशों के लोग निकाल कर लाए थे। यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज ने भी हमसे आग्रह किया था कि हमारे लोग भी फंसे हुए हैं, उनको भी निकालिए, और हम सबको निकाल कर लाए थे क्योंकि हमारी सऊदी अरेबिया से दोस्ती की वजह से सऊदी अरेबिया ने हमको वहां अलाउ किया था कि आप अपने कार्यकर्ता वहां भेज दीजिए, अपनी टीम भेज दीजिए, आप अपने प्लेन भेज दीजिए। तो हमारे प्लेन वहां जा रहे थे जो RESCUE ऑपरेशन कर रहे थे। सेम चीज यूक्रेन के टाइम पर भी हुआ और इस बात का साक्ष-, साक्षात इसलिए है क्योंकि भारत के प्रधानमंत्री के ही बात वार्ता से ये हो रहा क्योंकि यूएन, यूएनएससी में आज रात जो निकल गई, जो वहां सवेरा रहा होगा, यूएनएससी में सिक्योरिटी काउंसिल में रशिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव ने ये स्टेटमेंट दिया कि हम प्रतिबद्ध हैं भारत के फंसे हुए छात्रों को वहां से निकालने के लिए और जो दूसरे फॉरेन डेलीगेट्स हैं। अब देखिए, पहला उन्होंने कहा भारत के छात्रों को वहां से निकालने के लिए हम प्रतिबद्ध हैं और रशिया पूरा प्रयास कर रहा है कि कैसे भारतीय छात्र जो यूक्रेन में फंसे हुए हैं उनको सही सलामत भारत पहुंचाया जाए। इसके अतिरिक्त अन्य देश के भी जो लोग वहां फंसे हुए हैं उनको वहां से निकाला जाए, इसके लिए हम पूरी ताकत वहां लगा रहे हैं और रशिया जो है उस पर प्लान बना रहा है। ये स्टेटमेंट आया था और इस स्टेटमेंट के पहले ही भारत ने भी अपने छात्रों से कहा था और इसके साथ साथ ये जो वहां सीज फायर किया एक तरफ से, और सीज फायर करके जो ग्रीन जोन, ग्रीन कॉरिडोर बनाने की बात कही कि भाई ग्रीन कॉरिडोर होगा जहां कोई युद्ध हमला नहीं होगा, यहां पर सिविलियंस आ जाएं, जो छोड़ना चाहते हैं वो वहां से निकल जाएं। उसके दो कारण हो सकते हैं। एक तो यह है कि भारत के साथ वार्ता हुई, भारत के प्रधानमंत्री को रिगार्ड दिया गया, इंडिया को रिगार्ड दिया गया, और इंडिया को रिगार्ड इसलिए दिया गया क्योंकि इंडिया ने साफ तौर पर क्वाड में भी कह दिया कि हम गुटनिरपेक्ष हैं और हम अपने बच्चों को वहां से निकालें, यही हमारी प्राथमिकता है, इसके अलावा हमारा कोई रोल नहीं है और हम चाहते हैं कि सीज फायर हो। हम बाकी कोई स्टेटमेंट नहीं देगा रशिया के खिलाफ खिलाफ तो हम छोड़ दीजिए, हमसे क्या लेना देना, उनका उनका लड़ाई है, हम गुटनिरपेक्ष हैं। ये बात रशिया को मुझे लगता है अच्छी लगी होगी। और तीन चार बैठकें हुई, चारों में हम एब्सटेन रहे, यानी कि इनडायरेक्ट वे में हमने रशिया का फेवर किया। हमने कहा हम गुट निरपेक्ष हैं इसलिए किसी गुट में नहीं है, लेकिन हकीकत यह है कि इनडायरेक्ट वे में हम रशिया का उसमें सपोर्ट कर गए। और भारत का एक स्टेटमेंट रशिया के कितने खिलाफ जा सकता है यह रशिया को आज की तारीख में समझ में आता है। और भारत के प्रधानमंत्री की जो वर्ल्ड वाइड वैल्यू इस समय है वो भी सबको समझ में आती है। भारत ने अपनी मार्केट की वैल्यू भी संसार को समझाई है, भारत ने अपने लोगों की वैल्यू भी वर्ल्ड को समझाई। भारत से जाने वाले एम्प्लॉइज, भारत के लोग जो विदेशों में काम करते हैं उच्च पदों पर, इंटेलिजेंस इंटेलिजेंसिया के साथ काम करते हैं, उन सबकी शक्ति मोदी जी ने इकट्ठी करके बताने की कोशिश करी की है। अब यहीं दूसरी तरफ सऊदी अरेबिया के प्रिंस बिन सलमान, बिन सलमान के लिए बाइडन प्रशासन ने एक स्टेटमेंट दे दिया। अब देखिए, यमन वाला युद्ध 2015 का चल रहा था और बाइडन प्रशासन ने यह कह दिया कि यमन का जब युद्ध चल रहा था तो जो ईरान में वॉर चल रहा था, ईरान से जो डिस्प्यूट चल रहा था अमेरिका का, उस डिस्प्यूट में सऊदिया ने अमेरिका का साथ नहीं दिया, वो यमन में हौतियों के खिलाफ काम कर रहा था और हमारा अलायंस तोड़ रहा था।
और ये कहा यूएस ने इस समय कि भाई इस समय चूंकि क्रूड ऑयल के दाम बढ़ रहे हैं और सऊदीया चूंकि सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है, इसलिए आप उसका इवैक्यूएशन ज़्यादा कर दीजिए, उसका प्रोडक्शन बढ़ा दीजिए। सऊदीया ने कहा कि भाई जो ओपेक है, ओपेक का डिसीजन होता है, हम ओपेक के पार्ट हैं, इसलिए हम प्रोडक्शन नहीं बढ़ा सकते। और रशिया ओपेक का एक महत्वपूर्ण अंग है, क्यों? क्योंकि उसके पास सखालिन है और सबसे बड़ा ऑयल प्रोड्यूसर कंट्री अगर कोई है तो वो रशिया है। वो अलग बात है कि उनके पास अपनी खपत है और सखालिन में तो हमारी एजेंसियां भी काम कर रही हैं, हम सखालिन से ऑयल प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करते हैं और वहां से बड़ी मात्रा में लेते हैं, हम बाकी खाड़ी के देशों से भी लेते हैं। तो सखालिन बड़ा केंद्र होने की वजह या रशिया के बड़े साइबेरियन केंद्र होने की वजह से वो भी ओपेक के साथ इंटीग्रेटेड रहता है, तो उनका सबका निर्णय है। अब अगर सऊदीया रशिया की बात नहीं मानता और अमेरिका की रशिया ने क्या किया है, अपने ऑयल फील्ड बंद कर दिए हैं, अपने एयर स्पेस बंद कर दिए हैं, जितनी धमकियां उधर से बाइडन दे रहे हैं उतनी ही रशिया इधर से कार्रवाई करता जा रहा है। तो समस्याएं तो क्रूड ऑयल तो इसीलिए बढ़ गई कि उन्होंने सखालिन बंद कर दिया है, या उनके जो और ऑयल प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं वो बंद कर दिए हैं और कहा नहीं देंगे, भारत के लिए तो देंगे ही देंगे लेकिन बाकी को नहीं देंगे। और ओपेक प्रोडक्शन बढ़ा नहीं रहा है, तो उनको लगा कि सऊदी अरेबिया को हम कहेंगे प्रोडक्शन बढ़ा, सऊदी अरेबिया ने मना कर दिया। सऊदी अरेबिया ने जैसे ही मना किया वैसे ही बाइडन का बकबकाना स्वाभाविक था। सऊदी अरेबिया ने बड़ा अच्छा स्टेटमेंट दिया। पहले कल प्रधानमंत्री मोदी जी ने बाइडन को सीधा बोला, सऊदी अरेबिया के बिन मोहम्मद बिन सलमान ने यह कहा कि अगर वो गलत अंडरस्टैंडिंग करते हैं मेरे बयान का या मेरे जो मिसअंडरस्टैंडिंग उनको होती है तो आई डोंट केयर. आप ये समझते हैं ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है और स्टेटमेंट देने की हिम्मत तभी पड़ी होगी जब भारत के प्रधानमंत्री ने क्वाड में सीधा सीधा बाइडन से कहा, तभी फिर सऊदीया की भी हिम्मत पड़ी। और सऊदीया तो भारत का बहुत बड़ा अलायंस है और रशिया तो है ही है। इन सभी पोजीशंस के बीच में भारत की शक्ति दिखाई देती है और भारत के बच्चों के लिए भारत सरकार कटिबद्ध है और विश्व से लड़ाई लेने को तैयार है। रशिया उनकी बात को स्वीकार करते हुए ग्रीन कॉरिडोर बनाया है, ये कम बड़ी बात नहीं है। आप, आप अगर इसको पूरा पूरा अंडरस्टैंड करना चाहते हैं तो सुषमा जी का स्टेटमेंट आपको बिल्कुल क्लियर कर पाएगा कि वाकई में उस समय यमन में क्या हुआ था वो ही यहां रशिया में भी हो रहा है। आपको बड़ी खुशी होगी कि भारत का प्रभाव मोदी जी के नेतृत्व में संसार में कितना बड़ा है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
उदाहरण के साथ आपको बताना चाहूंगी। सबसे पहले मैंने इसे आजमाया जब यमन में युद्ध शुरू हुआ और भारतीय नागरिकों को बाहर निकालने की समस्या हमारे सामने आन खड़ी हुई। वो समस्या नहीं, चुनौती थी। ऊपर से गोले बरस रहे थे, समुद्र में लुटेरे बैठे थे, जमीन पे बंदूकों से लड़ाई हो रही थी, जल, थल और नभ तीनों रास्ते बंद थे। कैसे निकालें?
मुझे ध्यान आया कि प्रधानमंत्री की एक मीटिंग ब्रिस्बेन में सऊदी अरब के नरेश से हुई थी। मैंने सीधे जाके उनसे कहा कि प्रधानमंत्री जी, आप बहुत अच्छे रिश्ते बना के आए हैं सऊदी किंग से, आप उनको एक फोन करिए कि वो सात दिन के लिए गोलाबारी रोक दें तो मैं अपने सब लोगों को निकाल लाऊं। तो उन्होंने कहा अभी बात करते हैं। टाइम जोन में ऐसे में बैठे थे हम के बात हो सकती थी। उन्होंने फोन किया तो सऊदी किंग ने कहा मुझे एक घंटा दीजिए, जस्ट गिव मी वन आवर। एक घंटे के बाद उनका फोन आया कि मैंने अपने लोगों से बात की है, सात दिन के लिए तो हम एक साथ नहीं युद्ध रोक सकते, लेकिन हम हर दिन दो घंटे रोक सकते हैं गोलाबारी, और सात दिन तक रोक सकते हैं। आप अपनी फॉरेन मिनिस्टर को कहिए कि इस बीच में वो निकाल सकती हैं तो निकाल लें। प्रधानमंत्री ने मुझे बताया कि वो हर दिन दो घंटा गोलाबारी रोकने को तैयार है। मैंने कहा हमारा काम इसी से चल जाएगा। फिर लगा कि यमन का हवाई अड्डा भी तो खुलवाना पड़ेगा। फिर उनसे बात की, उन्होंने कहा हम उन दो घंटे में हवाई अड्डा खोल देंगे। आप जानते हैं, मैंने यहाँ से जनरल वी के सिंह को कहा कि आप तो फील्ड संभालिए, मैं यहाँ से मॉनिटरिंग करती हूँ। वो जिबूती पहुंच गए जहां से ऑपरेशन चल रहा था और मैं यहाँ से मॉनिटरिंग कर रही थी। हम लगभग पांच हजार भारतीय नागरिक और लगभग दो हजार अड़तालीस राष्ट्रों के नागरिक यहां से निकाल करके लेकर के आए। आज से पहले जब भी ऐसी कोई मुसीबत आती थी, लोग अमेरिका के सामने गिड़गिड़ाते थे, लोग इजराइल के सामने गिड़गिड़ाते थे, हमारे लोगों को निकाल लाओ, हमारे लोगों को निकाल लाओ। सुपर पावर था अमेरिका। लेकिन ये एक ऐसा ऑपरेशन था जहां अड़तालीस देशों में अमेरिका ने भी, फ्रांस ने भी, जर्मनी ने भी, इंग्लैंड ने भी हमसे अनुरोध किया कि हम नहीं निकाल पा रहे, केवल आप निकाल के ला रहे हैं, कृपया हमारे नागरिकों को भी निकाल लाइए। और पाकिस्तान समेत एक हजार नौ सौ बहत्तर लोग हम अड़तालीस राष्ट्रों के निकाल कर आए, पाकिस्तान के भी उसमें तीन थे। तो ऐसी समस्या जब जल थल नभ दूर हो जाए, कहीं से आप निकाल ना सके, उस समय पे क्या काम आया वो रिश्ता जो प्रधानमंत्री ब्रिस्बेन में सऊदी किंग से बनाकर आए थे।